louki एक ऐसी सब्जी है जिसे हम एक ही दो तरीके से बनाते हैं। आप एक बार louki को चने दाल के साथ इस तरीके से बना के देखें, ये सब्जी आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा और हफ्ते में एक दिन तो इसकी डिमांड आनी ही है।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
louki और चने दाल की सब्जी बनाने के लिए एक बर्तन में हम एक तिहाई कप चने की दाल ले लेंगे और इसे पानी में भिगो देंगे। आधे घंटा के लिए कम से कम आप इसे भिगो दें। भिगोने से क्या होता है ना कि दाल जो है वो कुकर में जल्दी पक जाता है। तो यहाँ पे आधे घंटा हो चुका है, दाल जो है वो अच्छे से फूल गया है। तो अब हम इसका पानी निकाल लेंगे और पानी से अच्छे से धो लेंगे। अब हम इस भीगे हुए दाल को प्रेशर कुकर में डाल देंगे और इसमें डाल देंगे पानी। तो एक तिहाई कप दाल के लिए आप इसमें दो कप पानी का इस्तेमाल करें। आधी छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी इसमें ऑप्शनल है। कुकर का ढक्कन बंद करके हम इसे सात से आठ विसल आने तक पकाएंगे। चने दाल को पकने में समय लगता है, इसलिए आप इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने दें। तो आप चाहिए ना तो दाल और louki को एक साथ भी पका सकते हैं, लेकिन इस वाले प्रोसेस से सब्जी जो है वो ज़्यादा अच्छी बनती है। तो जैसे ही छठवीं सीटी लगेगी गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने देंगे। जब कुकर ठंडा हो जाएगा तब हम इसे सावधानी से खोल लेंगे। और यहाँ पे दाल को ना हमें ओवर कुक नहीं करना है, मतलब दाल को पूरा गलाना नहीं है, थोड़ा सा आप इसे खड़ा रखिए, ये देखिए ऐसा, तभी सब्जी में इसका जो टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा आएगा। अब हम एक कढ़ाई में चार चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल के गरम होते ही हम इसमें डाल देंगे जीरा। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच जीरा डाल दें, एक तेज़पत्ता डाल दें, एक बड़ी इलायची कूट के डाल दें। इसके साथ हम दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज लिया है मैंने, मिला दे इसे। प्याज को हमें तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। जब प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो आधी बड़ी चम्मच हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसे ऐसे मिला देंगे। इसे भी थोड़ा सा भून लें ताकि इसका जो कच्चा स्मेल है वो निकल जाए। तो यहाँ पे इसे मैंने पका लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो जितना आप प्याज इस्तेमाल करें ना उसका दोगुना टमाटर इस्तेमाल करें। तो अगर आप एक प्याज इस्तेमाल करें तो टमाटर की क्वांटिटी दो रखें। मिला दें इसे। अब हमें इसे ढक के तब तक पकाना है जब तक कि टमाटर जो है वो सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो पैन को कवर कर दें और गैस का फ्लेम लो मीडियम रखें। तो यहाँ पे प्याज टमाटर को हमने भून लिया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो मसालों में हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर। मिला दें इन सबको। जैसे ही मसाले प्याज टमाटर के साथ मिक्स हो जाएंगे हम इसमें डाल देंगे कटी हुई louki. तो 500 ग्राम louki को मैंने छिलका निकाल के ऐसे धो के छोटे टुकड़ों में काट लिया है। louki इसमें डाल दें। स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देंगे। नमक आप यहीं डाल दें ताकि louki जो है वो जल्दी गल जाए। मिला दें इसे अच्छे से।
गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम हाई रखेंगे और पैन को कवर करके louki को ऐसे तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। तो शुरुआत में हाई फ्लेम पे louki जो है ना वो जल्दी गलेगा, तो इसमें जो एक्स्ट्रा पानी रहता है वो निकल जाता है। उसके बाद हम इसे धीमी आंच पे पकाते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्वांटिटी जो है ना उसकी कम होने लगती है धीरे धीरे। जैसे louki पकेगा उसकी क्वांटिटी जो है वो एकदम थोड़ी सी हो जाती है। तो अगर आपने आधा किलो louki लिया है ना तो 200 ग्राम के करीब ही उसमें बचता है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम धीमा कर दे और इसे आराम से पकने दे छः से सात मिनट। सात मिनट यहाँ पे हो चुके हैं और louki जो है वो आधे से ज़्यादा पक गई है इसमें, ये आप देख सकते हैं। तब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे उबला हुआ दाल। तो chana dal जो हमने प्रेशर कुकर में पका के रखा है ना उसे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो दाल भी थोड़ी सी कच्ची है, सब्जी भी थोड़ी कच्ची है, तो अब हम इसे दोनों को मिला के और उसके बाद पकाएंगे। तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं है, नमक हमने दाल में भी डाला है और louki में भी। तो दाल डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम पैन को कवर कर देंगे और धीमी आंच पे 10 से 12 मिनट तक पकने देंगे, या फिर इसे तब तक पकाएं जब तक कि louki और chana dal जो है वो अच्छे से पक नहीं जाता है। तो यहाँ पे पैन को कवर कर देना है और गैस का फ्लेम लो रखना है। 12 मिनट यहाँ पे हो चुका है, हम इसे एक बार मिक्स करेंगे और लास्ट में गैस बंद करने के पहले ना हम इसमें डालेंगे Garam masala. Garam masala लास्ट में डालने से सब्ज़ी से बहुत अच्छी खुशबू आती है, तो आप कोशिश करें कि Garam masala का इस्तेमाल लास्ट में करें। तो यहाँ पे इतनी सब्ज़ी के लिए मैं एक छोटी चम्मच Garam masala का इस्तेमाल कर रही हूँ। Garam masala डालने के बाद इसे ऐसे मिला दें और ढक के आधे मिनट तक पकने दें ताकि Garam masala का जो फ्लेवर है ना वो सब्ज़ी में आ जाए। तो यहाँ पे दाल और louki जो है वो अच्छे से पक गई है, ये आप देख सकते हैं। तो पैन को कवर कर देंगे और धीमी आंच पे बस एक मिनट ही पकाना है। एक मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएंगे और ये हमारी louki और चने दाल की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी जो है वो बन के तैयार हो गई है। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है जब आप इसे पकाएंगे ना। तो लास्ट में गैस बंद करने के पहले आप इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दें। धनिया पत्ता की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखें और इसके बाद इसे ऐसे मिला देंगे। louki में ना घी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो अगर आपको घी पसंद है तो इसमें यहाँ पे एक चम्मच घी डाल दें। तो ये हमारी सब्ज़ी जो है वो बन गई है, ये आप देख सकते हैं। chana dal एकदम परफेक्ट दिख रहा है और louki भी अच्छे से पक गई है। ये देखिए, chana dal को हमें पूरा नहीं गलाना था, ऐसा रखना है कि खाने में मुंह में सॉफ्ट लगे और पूरा ऐसे हलवे जैसा नहीं हो। तो हम यहाँ पे गैस को बंद करेंगे और ले चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो आप इस सब्ज़ी को रोटी के साथ खाएं, राइस के साथ खाएं या फिर पराठे के साथ खाएं। पराठे के साथ तो ये गजब ही लगता है। सुबह नाश्ते में हमारे यहाँ सब्ज़ी बनती है, इसके साथ गर्मा गर्म घी वाले पराठे ना बहुत ही अमेजिंग लगते हैं। तो आप इस सुपर टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग चने दाल और louki की sabzi को ज़रूर ट्राई करें। ये louki और चने दाल की सब्ज़ी जो है वो आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।